गाइज आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड ये क्वेश्चन जो है ना कई बार ये पेपर में पूछा गया है, तो प्लीज़ इस क्वेश्चन को आप ज़रूर कर लीजिएगा। तो देखिए इसमें क्वेश्चन जो है ना कई तरीके से पूछा जा सकता है। जैसे इसमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि आखिर वो कौन से कारक है जो यूरोपीय संघ को जो है ना एक क्षेत्रीय संगठन बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, ठीक है, प्रभावशाली क्षेत्रीय संगठन बनाने में, ठीक है, इस तरीके से भी पूछ सकती है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। आपको जो है ना इसमें अगर मान लीजिए आपके यहाँ पर 10 नंबर के अगर आपके मान लीजिए क्वेश्चन आते हैं तो इसमें आपको क्या करना है, कम से कम 5 पॉइंट लिखने हैं, ठीक है। टू टू मार्क्स में आपके एक पॉइंट आ जाएँगे, आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले हम आर्थिक क्षेत्र की बात कर लेते हैं, यूरोपीय संघ की। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि यूरोपीय संघ है क्या। तो जो है ना यूरोपीय संघ के बारे में थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। तो देखिए यूरोपीय जो संघ है ना, यूरोप जो हमारा महाद्वीप है, तो उसके 27 देशों का जो है एक क्षेत्रीय संगठन है, जिसकी जो स्थापना हुई थी ना 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। यह संगठन जो है यूरोप में राजनीतिक और आर्थिक एकीकरण की भावना से मॉस्ट्रिच मॉस्ट्रिच संधि द्वारा बनाया गया। और एक चीज और है, अगर आप देखिए हमारे सर ने बताया था कि अगर आप यूरोप के एक देश का वीजा लेते हैं तो आप यूरोप के कई देशों में भी घूम सकते हैं, ये बेनिफिट मिल जाता है। आखिर इन देशों का मतलब कि गठन का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो इनका ये है ना कि देखिए इनका आपस में इसलिए इन्होंने जो है अपना क्षेत्रीय संगठन बनाया ताकि जो इन देशों के बीच में जो व्यापार होंगे, जो भी पर्यटन होता है, पर्यटन में जो घूमने आते हैं विदेश के लोग, तो उनके बीच जो है ना जो भी मतलब कि टैक्स लगाए जाते हैं व्यापार में वो कम हो, तो इससे चीज़ें सस्ती होगी और देशों की अर्थव्यवस्था का विकास होगा। अगर आप प्रतिबंध और निर्यात और आयात पर कम से कम प्रतिबंध होंगे तो चीज़ें सस्ती होगी और नई नई टेक्नोलॉजी का भी आगमन हो पाएगा। क्योंकि होता क्या है कि कुछ चीज़ें जैसे मान लीजिए किसी देश में बहुत जल्दी मतलब कि विकास किया जाता है, रिसर्च होता है, अब किसी अन्य देश में पहुंचाने में काफ़ी ज़्यादा जो है ना शुरुआती टाइम में जो है बहुत ज़्यादा कीमत होता है उसका, तो अगर इस पर टैक्स कम लगेंगे तो टेक्नोलॉजी का जो विस्तार होगा वो ज़्यादा होगा। तो गाइस आप जो है 2 मिनट और देख लीजिए इस वीडियो को, मैं अच्छे से आपको समझा दूंगा। तो देखिए आर्थिक क्षेत्र में आपको पता है क्या लिखना है, आर्थिक क्षेत्र में यूरोपीय संघ का प्रभाव, मतलब कि आपको 4 या 5 पॉइंट बनाने हैं जिसमें आर्थिक क्षेत्र में, सैन्य क्षेत्र में और आपको राजनीतिक क्षेत्र में या फिर विज्ञान के क्षेत्र में, इन चारों या पांचों क्षेत्र में और सांस्कृतिक क्षेत्र में भी लिख सकते हैं। सांस्कृतिक क्षेत्र में क्या हुआ कि यूरोप के बहुत सारे जो भी मतलब कि संस्कृति, जैसे जीन्स का प्रयोग, जीन्स जो पहन रहे हैं उनका जो है लोग यहाँ पर उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, और भी खान पान के संबंधित चीज़ें, बहुत सारी कोल्ड ड्रिंक, तो ये सभी यूरोपीय देशों से आई है इंडिया में, तो इनका प्रभाव जो है पूरे विश्व में फैलता जा रहा है, ठीक है, वो लिख सकते हैं। तो आर्थिक क्षेत्र में आप लिख सकते हैं कि यूरोपीय संघ जो है ना विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इसके अंतर्गत जर्मनी, बहुत फ्रांस, तो पोलैंड, बहुत सारे देश आ जाते हैं, 27 देश। तो अब आप समझ सकते हैं कि इन ये सभी देश, इसमें जो देश जो है ना वो लगभग 80% जो देश है वो है विकसित देश।
इटली, ये सभी आते हैं। तो देखिए यूरोपीय संघ विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। उसके बाद आपको लिखना है ना, इस उसकी जो मुद्रा यूरो है, यूरोपीय संघ की जो मुद्रा जो है ना यूरो है, और अमेरिकी डॉलर के वर्चस्व के लिए खतरा पैदा कर सकता है। मतलब कि यूरो का जो है ना कीमत अमेरिकी डॉलर से ज़्यादा हो सकता है आगे, मतलब कि इन फ्यूचर। उसकी उसकी आर्थिक ताकत को उसे नि, उसके निकटतम पड़ोसी और एशिया एवं अफ्रीका में प्रभाव कायम करने में मदद करती है। अब देखिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, विश्व व्यापार में उसकी हिस्सेदारी अमेरिका की हिस्सेदारी का तीन गुना है।